यदि आपके गुलाब के plant की स्थिति भी इसी plant की तरह से होती जा रही है, तेज़ गर्मी से आपका जो plant है वो मरता चला जा रहा है, देखते ही देखते आपके फूल देने वाले अच्छे पौधे में भी इसी तरह की समस्या का सामना आपको करना पड़ रहा है। आपके गुलाब की पत्तियाँ जो है सूख करके झड़ती चली जा रही हैं, आपका plant जो है ग्रोथ की बजाय डेड अवस्था की तरफ बढ़ता चला जा रहा है। तो आप यकीन मानिए इस वीडियो में बने रहिएगा, आपको छोटी सी ट्रिक एक पता लगेगी और उससे आपका पौधा जो है मरते मरते भी जीवित हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इस गुलाब के पौधे में पत्तियां जो है तेज़ धूप में रखे होने के कारण की पत्तियां बर्न हो गई हैं और बर्न होने के कारण ये पौधा धीरे धीरे करके डाईबैक में चला जाएगा और धीरे धीरे आपका फूल देने वाला शानदार पौधा ख़त्म हो जाएगा। तो आप भी अपने पौधे को अगर बचाना चाहते हैं तो आप छोटी सी बातों का ध्यान रखिए, बिना एक रुपए भी आपका नहीं लगेगा और आपका फूल देने वाला पौधा फिर से नई ग्रोथ स्टार्ट करेगा और उसमें ढेर सारी फ्लावरिंग भी आनी शुरू हो जाएगी।
इस समय काफ़ी तेज़ गर्मी भी पड़ रही है और टेम्परेचर 40 40 के पार होता चला जा रहा है। तो इसलिए ये टेम्परेचर जो है आपके गुलाब के plant के लिए काफ़ी नुकसानदेह होता है। इसमें पौधे की मरने की आशंका 90 परसेंट तक बढ़ जाती है। तो इसलिए आप अपने plant को ऐसे शेडेड एरिया में रखें या हम तो कहेंगे कि इसे ऐसी जगह पे रखें जिसे दिन में 12 बजे तक की धूप मिले और उसके बाद इसे धूप न मिले, यानी इनडायरेक्ट सनलाइट में रख दें। लेकिन इसे आप रूम में मत रखिए, घर में मत रखिएगा, क्योंकि इस plant को रोशनी की अत्यंत आवश्यकता होती है और बिना रोशनी के भी ये plant मर जाएगा। तो इसलिए आप इसे ऐसी जगह पे रखें कि जिस यहाँ पे दिन की 12 बजे तक की धूप इसे आसानी से डायरेक्ट मिल सके और बाकी आइए जो है छाए में इसको बताएं, क्योंकि सारे plant या पौधे जो है 11 बजे के तक ही वो अपने पौधे को भोजन वगैरह बनाते हैं और बाद में शाम के समय, तो ये सबसे सूटेबल तरीका रहेगा। और दूसरी बात इसमें सबसे बड़ी ध्यान देने योग्य ये होती है कि आप अपने plant को रोशनी उसे इनडायरेक्टली बराबर मिलती रहे, ऐसी जगह पर ही रखें। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप अपने plant की हर चार दिन के बाद उसमें हल्की गुड़ाई ज़रूर करें। इस गुड़ाई करने से भी आपके plant यदि आप डेड अवस्था की ओर जा रहा है तो वापस उसके रिकवर करने में काफ़ी सहायता मिलती है। मिट्टी के नीचे ऑक्सीजन की मात्रा जाएगी और plant जो है आपका काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ करने के लिए फिर से अपने को तैयार कर लेगा। तो इसलिए आप चार चार दिन के अंतर पर अपने plant की एक से डेढ़ इंच तक की हल्की गुड़ाई ज़रूर आप कर दें, जिस ताकि आपके plant के अंदर ऑक्सीजन की मात्रा जो है बराबर बनी रहे। जो भी बर्न पत्तियाँ हैं जो सूख चुकी हैं, उनको आप हाथों से, हल्के हाथों से उसको तोड़ करके उनको धीरे धीरे करके उनको आप अपने plant से अलग कर लीजिए। और दूसरी बात ये भी ध्यान रखें कि बहुत तेज़ी से नहीं आप उसको पिंच करना है ताकि उसकी डाल ही टूट जाए। तो आप हल्के हाथों से जो पत्तियाँ सूख चुकी हैं उनको आप तोड़ करके अलग कर लें। साथ ही उसमें जो भी कलियाँ वगैरह बन रही हों तो इस समय आप फूल बने हों, कलियाँ बन रही हो तो उनको आप तोड़ करके अलग कर लें। आपको फूलों और कलियों की बिल्कुल चिंता नहीं करनी है कि कलियाँ बनी हैं तो फूल बनेंगी, उसकी आपको सोचना ही नहीं है। इस समय आपको सिर्फ और सिर्फ अपने plant को बचाने के बारे में ही सोचना है। यदि आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो उसकी थोड़ी थोड़ी मात्रा इन पौधों में गुड़ाई के बाद ज़रूर दे दें। लेकिन यदि आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप इस तरह की काउ डंक, जिसे उपले वगैरह भी कहते हैं, इसे आप ले सकते हैं और इनको ले लीजिए। ये सबसे बड़े सुपर टॉनिक फर्टिलाइज़र का ये काम करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें मिली होती हैं। और इनको आप अच्छी तरीके से पीस लीजिए या कूच लीजिए किसी भारी पत्थर वगैरह से, जिससे छोटे-छोटे महीन टुकड़े बन जाएं। तो ये आपका, आप देखिए इस तरह से जब आपका फर्टिलाइज़र तैयार हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र जो गर्मी में काफ़ी ठंडी देगा और आपका गुलाब का plant भी जो है काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ करेगा। तो इस तरह से आप जो है इस फर्टिलाइज़र्स को बना लीजिए। और का प्रयास तो ये रखिएगा कि ये काफ़ी महीन हो जाएं, जिससे कि वो आसानी से घुल सकें। कोई ऊपर वाली टुकड़े वगैरह भी रह जाते हैं तो कोई बात नहीं, वो plant की मल्चिंग का भी काम करेंगे। तो इससे आप दो दो मुट्ठी ले लें और धीरे धीरे करके इसे आप अपने गुड़ाई किए हुए plant में गुलाब के आप धीरे धीरे इसे करके डाल दीजिए। और इस तरह से जब आप अपने plant में आप इनको धीरे धीरे करके मुट्ठी दो मुट्ठी करके डाल देंगे तो इससे आपका जो plant है उसको बहुत ही ठंडी और सुपर टॉनिक फर्टिलाइज़र मिल जाएगा। इससे बढ़िया फर्टिलाइज़र गर्मी के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है। आप एकदम परेशान न होइए, कोई अदर फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत ही नहीं है। आप बस एक दो उपले का चूरा बना लीजिए और उस चूरे की दो दो मुट्ठी जो है आप अपने गुलाब के plant में डाल दीजिए, और जिससे बड़े बड़े टुकड़े होंगे तो उसकी मल्चिंग भी हो जाएगी, जिससे अंदर के पानी जब आप वाटरिंग करेंगे तो उसमें नीचे के मिट्टियों में पानी जो है आसानी से कुछ देर रुका रहेगा, जिससे बार बार आपको पानी देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब आप इस तरह से फर्टिलाइज़र आप अपने plant को दे दीजिए तो उसके बाद आप उसमें धीरे धीरे करके हल्की वाटरिंग कर दें, ताकि ऊपर से ये पूरी तरह से गीला हो जाए और plant के नीचे की मिट्टी भी गीली हो जाए और और आपका जो plant है वो फर्टिलाइज हो जाए। तो इस तरह से आप अपने plant को फर्टिलाइज़र दीजिए और इसे शेडेड एरिया में रख दीजिए। आप देखेंगे कि आपका plant जो है धीरे धीरे करके रिकवरी पा जाएगा।
यदि हमारे वीडियो की जानकारी आपको पसंद आती है तो आप हमारे वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को ज़रूर पुश कर दें ताकि आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से पहुंच सके।